बीते दिनों केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा कई राज्यों की जनजातियों को आधिकारिक तौर पर अनुसूचित जनजाति के तौर पर मान्यता देने से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर किसी जाति या किसी जनजाति को सरकार द्वारा आधिकारिक तौर पर मान्यता कब दी जाती है और ये मान्यता ये मान्यता देने की पूरी प्रक्रिया क्या है। आज इस वीडियो में हम इसी सवाल के जवाब को ढूंढने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर को देखेंगे, इसके बाद अनुसूचित जाति और जनजाति शब्दों के अर्थों को समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही ये भी जानेंगे कि इन दोनों शब्दों के बीच समानता क्या है और इन दोनों के बीच अंतर क्या मौजूद है। इसके अलावा ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि भारत में आज़ादी से पहले किस तरह से अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों का निर्धारण किया जाता था, उनकी पहचान की जाती थी। आज़ादी के बाद किस तरह की व्यवस्था को अपनाया गया है, पहचान के लिए किस तरह के प्रोसेस को अपनाया गया है। इसके अलावा प्रक्रिया शुरू करने के लिए मापदंड क्या-क्या है, किस तरह से किन मापदंडों के आधार पर, किन पैरामीटर्स के आधार पर किसी जाति को, किसी जनजाति को अनुसूचित जाति या जनजाति के तौर पर मान्यता दी जाती है। साथ ही अनुसूचित जाति या जनजाति से संबंधित भारतीय संविधान में किस तरह के प्रावधान किए गए हैं, उन प्रावधानों की भी बात करेंगे। और अंत में मौजूदा समय में अनुसूचित जाति और जनजातियों की संख्या क्या है, उनकी मौजूदा स्थिति क्या है, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। एक प्रश्न पर भी बात करेंगे, प्रश्न प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर प्रश्न को हल करने की कोशिश कर सकते हैं। आज का जो वीडियो है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से संबंधित है और आप इसे राज्य व्यवस्था, भारतीय संविधान और SC एवं ST से संबंधित मुद्दों जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की हमारी खबर देख लेते हैं। आज की हमारी जो न्यूज़ है वो द हिंदू अखबार से है। हमारी खबर है the process of inclusion और exclusion from the scheduled tribes list, यानी scheduled tribes की जो लिस्ट है जो भारत सरकार द्वारा प्रकाशित की जाती है, उस लिस्ट में किसी जाति को, किसी जनजाति को शामिल करने के लिए क्या प्रावधान है और उस, उस पूरी लिस्ट से बाहर करने के लिए किसी जनजाति को क्या प्रावधान क्या है, क्या प्रोसेस है पूरा, उसी प्रोसेस को समझने की कोशिश की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का अर्थ समझ लेते हैं।
अब हम जब सामान्य बोलचाल की भाषा में अक्सर इन दोनों शब्दों का उपयोग करते हैं तो इन दोनों शब्दों को समानार्थी शब्दों के तौर पर उपयोग किया जाता है, एक दूसरे के बीच इंटरचेंजेबल तरीके से उपयोग किया जाता है, एक दूसरे के लिए उपयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ जानने वाली बात यह है कि ये दोनों जो शब्द हैं, इन दोनों शब्दों में काफ़ी ज़्यादा अंतर मौजूद है, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस मौजूद है। हालांकि ये बात बिल्कुल सही है कि दोनों ही समुदायों को स्वतंत्रता से पहले भी और स्वतंत्रता के बाद भी उत्पीड़न का सामना करना पड़ा। दोनों ही समुदायों को हाशिए पर ढकेल दिया गया, हाशिए पर पहुंचा दिया गया। दोनों ही समुदायों के साथ अनटचेबिलिटी जैसी कुप्रथाओं को अपनाया गया, छुआछूत जैसी प्रथाओं को अपनाया गया। लेकिन इसके बावजूद भी दोनों ही समुदायों, दोनों ही शब्दों के बीच, दोनों ही जो समुदाय हैं उनके बीच कुछ अंतर मौजूद है। अंतर क्या है? तो अंतर ये है कि जो अनुसूचित जातियां हैं, अनुसूचित जातियों को सामाजिक, शैक्षिक और आर्थिक अलगाव का सामना करना पड़ा इतिहास में। वहीं इसके विपरीत जो अनुसूचित जनजातियां हैं, अनुसूचित जनजातियों को इन तमाम पैरामीटर्स के अलावा, सामाजिक, शैक्षिक और आर्थिक पैरामीटर्स के अलावा भौगोलिक अलगाव का भी सामना करना पड़ा। ज्योग्राफिकल आधार पर भी वो आइसोलेट रहे, जिसकी वजह से उन्हें उत्पीड़न का सामना करना पड़ा, पिछड़ेपन का सामना करना पड़ा। इसके अलावा दोनों के बीच एक अंतर ये भी है कि जो अनुसूचित जातियां हैं वो मुख्य तौर पर हिंदू धर्म के फ्रेमवर्क के तहत ही आती हैं, क्योंकि जो वर्ण व्यवस्था है, जो अनुसूचित जाति का जो जो पूरा प्रावधान है वो वर्ण व्यवस्था की वजह से ही सामने आया है। वर्ण व्यवस्था की वजह से ही इन जातियों को उत्पीड़न का सामना करना पड़ा, उन्हें छुआछूत जैसी कुप्रथा का सामना करना पड़ा। इसी वजह से कहा जाता है कि ये जो अनुसूचित जाति का जो पूरा प्रावधान है, जो पूरी व्यवस्था है, वो हिंदू धर्म के फ्रेमवर्क से ही निकलती है, एक धर्म के फ्रेमवर्क से ही निकलती है। वहीं इसके विपरीत जो अनुसूचित जनजातियों की व्यवस्था है, जो पूरा प्रावधान है, वो धर्म से उसका कोई लेना देना नहीं है, ये धर्म के दायरे में नहीं आता है। ये धर्म पूरी जो पूरा प्रावधान है, जो पूरी व्यवस्था है, वो धर्म के दायरे से बाहर है। तो ये तो बात हुई अनुसूचित जाति और जनजातियों की अर्थ क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं और आज़ादी से पहले किस तरह से इनकी पहचान की जाती थी उस पर बात कर लेते हैं। तो हम जानते हैं कि भारत में हर साल हर दस वर्ष के बाद जनगणना का आयोजन किया जाता है और ये प्रथा आज़ादी से पहले भी इसी तरह से जारी रही थी। साल 1931 में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में जनगणना का आयोजन किया गया था। इसके बाद 1935 में भारत सरकार अधिनियम पारित किया गया और इस अधिनियम के माध्यम से भारत में भारत के प्रशासनिक ढांचे में कई तरह के बदलाव किए गए, प्रशासनिक प्रणाली में, स्ट्रक्चर में कई तरह के बदलाव किए गए। इसके बाद जब उन्नीस सौ सैंतीस में यह अधिनियम लागू हुआ तो इसमें 1931 का डेटा शामिल था और इसी पूरे डेटा के माध्यम से दलित वर्ग के लिए जो डिप्रेस्ड क्लास थी, जो वर्ण व्यवस्था से जिसका जन्म हुआ था, जो डिप्रेस्ड क्लास थी जिसे उत्पीड़न का सामना करना पड़ रहा था, इसी डिप्रेस्ड क्लास के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया 1935 के अधिनियम में। ये वो वर्ग था जो डिप्रेस्ड क्लास जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसे उस वर्ग के तौर पर परिभाषित किया गया था जो हिंदू धर्म के पारंपरिक ढांचे में उत्पीड़न का सामना कर रहा था, जो मुख्य तौर पर जो वर्ण व्यवस्था जन्मी थी, जिस वर्ण व्यवस्था को, जो वर्ण व्यवस्था सदियों से चली आ रही है, जिस जिन लोगों को इस वर्ण व्यवस्था में उत्पीड़न का सामना करना पड़ा है, उन्हीं लोगों को डिप्रेस्ड क्लास कहा जाता था, दलित वर्ग कहा जाता था और उन्हीं को इस पूरे अधिनियम के तहत आरक्षण की व्यवस्था दी गई थी। और आज़ादी के बाद जब भारत उन्नीस में आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद इसी समुदाय को अनुसूचित जाति के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा 1935 के अधिनियम में अनुसूचित जनजाति की पहचान भी की गई थी। अनुसूचित जनजातियों का भी उल्लेख किया गया था और इन अनुसूचित जनजातियों में भारत के सभी आदिवासी समूहों को, आदिवासी समुदायों को शामिल कर लिया गया था। इसमें वो समुदाय भी थे जिन्हें डीनोटिफाइड tribes कहा जाता है। इसके अलावा इसमें क्रिमिनल tribes भी शामिल थे जिन्हें ब्रिटिश सरकार द्वारा जन्मजात आधार पर क्रिमिनल घोषित कर दिया गया था, अपराधी घोषित कर दिया गया था। इसके अलावा इस पूरी श्रेणी में फॉरेस्ट ड्वेलर्स भी शामिल थे, यानी वो लोग भी शामिल थे जो वनों में रहते थे। उन्नीस सौ सैंतीस के इसी अधिनियम में दोनों समुदायों को कुछ सकारात्मक अधिकार दिए गए थे, कुछ पॉजिटिव राइट्स दिए गए थे। इसके अलावा उनके लिए राजनीतिक जो प्रतिनिधित्व था उसे सुनिश्चित करने का भी प्रावधान किया गया था, उनके पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन का भी प्रावधान किया गया था। तो ये तो बात हुई कि आज़ादी से पहले क्या व्यवस्था थी, अब आज़ादी के बाद किस तरह की व्यवस्था अपनाई गई है उस पर बात कर लेते हैं, यानी मौजूदा समय में किस तरह का प्रोसेस अपनाया गया है अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की पहचान करने के लिए, उसकी बात कर लेते हैं। तो अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब की पहचान करने के लिए जो पूरा प्रोसेस है उस प्रोसेस की शुरुआत मुख्य तौर पर, उस पूरी प्रक्रिया की शुरुआत राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों से होती है। सबसे पहले राज्य सरकार या फिर यदि वो केंद्र शासित प्रदेश है तो केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासन द्वारा किसी विशिष्ट समुदाय को शेड्यूल्ड कास्ट या फिर शेड्यूल्ड ट्राइब की सूची में शामिल करने के लिए या फिर उस, उस सूची से उसे बाहर करने के लिए सिफारिशें दी जाती हैं। अब यहाँ सवाल उठता है कि ये सिफारिशें किस आधार पर दी जाती हैं, किस तरह के मापदंड उपयोग किए जाते हैं, तो इन मापदंडों की बात हम आगे करेंगे। यहाँ ये जान लेना ज़रूरी है कि अभी वर्तमान समय में ये राज्य सरकार या फिर जो केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन है उसके विवेक पर निर्भर करता है। हालांकि इसके लिए राज्य सरकार या फिर केंद्र शासित प्रदेश के एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा किसी स्टडी को कमीशन किया जा सकता है, कोई अध्ययन किया जा सकता है और उसके आधार पर निर्णय लिया जा सकता है। जब ये निर्णय ले लिया जाता है कि किन जातियों को आगे सिफारिश के लिए भेजा जाना है तो उसकी सूची को जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्रालय के पास भेजा जाता है, सेंट्रल मिनिस्ट्री के पास भेजा जाता है। इसके बाद इस पूरी सूची पर सेंट्रल मिनिस्ट्री में डेलिब्रेशन होता है, वाद विवाद होता है, चर्चाएं होती हैं, उसका एग्जामिनेशन किया जाता है और इसके बाद जब इसकी मंजूरी मिल जाती है तो इस सूची को भारत के महापंजीयक यानी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के पास भेजा जाता है। जब रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया इस सूची का परीक्षण कर लेते हैं तो उसके बाद इस सूची को अनुसूचित जाति आयोग या अनुसूचित जनजाति आयोग के पास भेजा जाता है, क्योंकि उनकी मंजूरी लेनी भी आवश्यक है, क्योंकि उनका जो संबंध है वो भारतीय संविधान से है, उनका उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है, तो ऐसे में उनकी मंजूरी ली जानी भी ज़रूरी है।
जब यहाँ से मंजूरी मिल जाती है तो वापस से ये सूची केंद्र सरकार के पास जाती है, केंद्र सरकार के मंत्रालय के पास जाती है और इसके बाद इस सूची को डेलिब्रेशन के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल के सामने रखा जाता है, कैबिनेट के पास रखा जाता है। जब इस सूची को कैबिनेट की मंजूरी मिल जाती है तो इसके बाद इस संबंध में केंद्र सरकार द्वारा एक संशोधन विधेयक पेश किया जाता है। इस संशोधन विधेयक को लोकसभा और राज्यसभा दोनों से मंजूरी ली जानी जरूरी है। इस संशोधन विधेयक के माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 में और साथ ही संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 में संशोधन करने की कोशिश की जाती है, इसका प्रावधान किया जाता है, क्योंकि यही दो ये दो आदेश हैं जिनके माध्यम से भारत में अनुसूचित जाति और जनजाति को अधिसूचित किया जाता है। इन्हीं आदेशों में उनकी सूची, उनकी लिस्ट मौजूद है। जब इसके बाद ये आदेश पारित हो जाता है तो इसके बाद इस राष्ट्रपति के सामने इसे मंजूरी के लिए रखा जाता है। इस विधेयक को राष्ट्रपति की मंजूरी के लिए पेश किया जाता है और जब राष्ट्रपति की मंजूरी मिल जाती है तो अंततः जिन जातियों और जनजातियों की सूची पेश की गई थी राज्य सरकार द्वारा, उन्हें आधिकारिक तौर पर केंद्र सरकार की मान्यता मिल जाती है। अब यहाँ ये जान लेना भी जरूरी है कि भारतीय संविधान में क्या कहा गया है। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 341 और 342 के तहत केवल राष्ट्रपति को अंतिम निर्णय लेने का अधिकार दिया गया है, यानी केवल भारत के राष्ट्रपति ही संबंध में निर्णय ले सकते हैं कि किस जाति को या फिर किस जनजाति को अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति के तौर पर मान्यता प्रदान करनी है। हालांकि इसके बावजूद भी भारत में एक लंबी प्रक्रिया अपनाई जाती है जिसमें जो कि हमारे लोकतांत्रिक मूल्यों को बनाए रखे हुए हैं, संवैधानिक मूल्यों को बनाए रखे हुए हैं। तो ये तो बात हुई मौजूदा समय में पहचान की क्या व्यवस्था है। अब आगे बढ़ते हैं और प्रक्रिया शुरू करने के लिए किन मापदंडों का उपयोग किया जाता है उन मापदंडों की बात कर लेते हैं। किस तरह के क्या स्टैंडर्ड्स रहते हैं, क्या मानक रहते हैं जिनके आधार पर यह तय किया जाता है कि कोई जाति अनुसूचित जाति के रूप में प्रदान उसको मान्यता दी जाएगी या किसी जाति को अनुसूचित जनजाति के रूप में मान्यता प्रदान की जाएगी। तो सबसे पहले अनुसूचित जाति की बात करते हैं। तो हमने पहले ही संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 की बात कर ली है। इस आदेश में स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि केवल हिंदू, बौद्ध या फिर सिख धर्म के तहत आने वाली उपजातियों को ही शेड्यूल कास्ट के तौर पर मान्यता प्रदान की जाएगी। जब 1950 में ये आदेश जारी किया गया था तो इसमें केवल हिंदू धर्म को ही कवर किया गया था। इसके बाद इस आदेश पे दो बार संशोधन किया गया। पहली बार संशोधन हुआ 1956 में। छप्पन में इस आदेश के तहत बौद्ध धर्म को शामिल किया गया। इसके बाद 1990 में एक बार फिर से इस आदेश में संशोधन किया गया और इस आदेश में सिख धर्म को भी शामिल कर लिया गया। यानी स्पष्ट तौर पर केवल इन्हीं उन्हीं जातियों को अनुसूचित जाति के तौर पर मान्यता दी जाएगी जो कि हिंदू धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म से संबंधित है या फिर सिख धर्म से संबंधित है। अब यहाँ सवाल उठता है कि आखिर किन जातियों को हिंदू धर्म के अंदर बहुत सारी जातियां आती हैं, बौद्ध धर्म के अंदर बहुत सारी जातियां आती हैं और सिख धर्म के अंदर भी बहुत सारी उपश्रेणियां आती हैं, तो किन लोगों को, किन जातियों को, किन समूहों को अनुसूचित जाति के तौर पर मान्यता दी जाएगी? तो इसके लिए स्पष्ट जवाब है कि यदि किसी समुदाय को ऐतिहासिक तौर पर सामाजिक, आर्थिक या फिर राजनीतिक स्तर पर उत्पीड़न का सामना करना पड़ा है, उन्हें छुआछूत या फिर अनटचेबिलिटी जैसी प्रथाओं का सामना करना पड़ा है, तो उन्हीं जातियों को अनुसूचित जाति के तौर पर मान्यता दी जाएगी। ये तो अनुसूचित जाति की बात हुई, अब अनुसूचित जनजाति की बात कर लेते हैं। तो अनुसूचित जाति की जब हमने बात की तो उसका मामला काफ़ी ज़्यादा सरल था, लेकिन अनुसूचित जनजाति का मामला इतना ज़्यादा सरल नहीं है, क्योंकि जो अनुसूचित जनजातियां हैं वो धर्म के दायरे में नहीं आती हैं, धर्म पर आधारित नहीं होती हैं। इसी वजह से इनके लिए अलग तरह के मापदंडों का उपयोग किया जाता है, अलग तरह के मानकों का उपयोग किया जाता है। कौन-कौन से हैं वो मानक? तो इसके लिए जातीय लक्षणों का उपयोग किया जा सकता है, जातीय लक्षणों को देखा जा सकता है। साथ ही पारंपरिक विशेषताएं भी देखी जा सकती हैं कि उनकी ट्रेडिशनल फीचर्स क्या रहे हैं, उन पर भी गौर किया जा सकता है। इसके अलावा विशिष्ट संस्कृति पर भी गौर किया जा सकता है कि किसी किसी ट्राइब की एक विशिष्ट संस्कृति है और उसी, उसे उसी आधार पर शेड्यूल ट्राइब के तौर पर मान्यता दी जा सकती है। इसके अलावा उनके भौगोलिक, भौगोलिक अलगाव भी एक बड़ा, एक बड़ा फैक्टर रहता है। इसके अलावा उनका पिछड़ापन भी एक बड़ा फैक्टर रहता है। हालांकि यदि आप इन सभी फैक्टर्स पर, इन सभी मापदंडों पर नज़र डालेंगे तो एक बात स्पष्ट होती है कि ये सभी मापदंड अपने आप में काफ़ी ज़्यादा स्पष्ट नहीं है, काफ़ी ज़्यादा क्लियर नहीं है। और यही वजह है कि इसी साल मार्च महीने में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक निर्णय में स्पष्ट तौर पर कहा था कि न्यायालय द्वारा अनुसूचित जनजाति के रूप में निर्धारण और पहचान करने के लिए एक स्पष्ट पैरामीटर तय किया जाएगा। और इस संबंध में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में कहा था कि मौजूदा समय में जिस संबंध परीक्षण का उपयोग किया जाता है, एफिनिटी टेस्ट का उपयोग किया जाता है, ये पूरा टेस्ट मौजूदा समय में बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं है, बहुत ज़्यादा रिलायबल नहीं है। इस पूरे टेस्ट के तहत मुख्य तौर पर किसी जनजाति के विशिष्ट गुणों के माध्यम से उनकी पहचान की जाती है, उनके फीचर्स को देखा जाता है। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में ये संभावना जाहिर की थी कि ऐसा हो सकता है कि अन्य संस्कृतियों के संपर्क में आने से, प्रवास की वजह से, माइग्रेशन की वजह से या फिर मॉडर्नाइजेशन की वजह से, आधुनिकीकरण की वजह से ये जो ये जो जनजातियां हैं, इन जनजातियों की पारंपरिक विशेषताएं कुछ हद तक समाप्त हो गई हों, कुछ हद तक उनमें मिक्स हो गई हों, मिश्रित हो गई हों, लेकिन इसके बावजूद भी उनका पिछड़ापन और उनका अलगाववाद अभी भी बना हुआ है। वो अभी भी पिछड़े के पन की स्थिति में है, अभी भी लगातार उत्पीड़न का सामना कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें सकारात्मक विभेद का लाभ दिया जाना आवश्यक है, उन्हें आरक्षण का लाभ दिया जाना जरूरी है। तो ये बात हुई कि किस तरह से किन मापदंडों का उपयोग किया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और अनुसूचित जातियों और जनजातियों से संबंधित कानूनी प्रावधानों और संवैधानिक प्रावधानों की बात कर लेते हैं। तो भारतीय संविधान में अनुसूचित जाति और जनजातियों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए कई तरह के प्रावधान किए गए हैं। इसमें सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान है अनुच्छेद 15 से संबंधित। अनुच्छेद 15 में कहा गया है कि राज्य या फिर सरकार जाति, धर्म, नस्ल या जन्मस्थान के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ, भारत के किसी भी सिटीजन के साथ भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। अब यहाँ जानने वाली बात यह है कि अनुच्छेद 15 के तहत जो मौलिक अधिकार है वो केवल भारत के नागरिकों को ही प्राप्त है और किसी विदेशी नागरिक को ये अधिकार नहीं दिया गया है। यानी किसी विदेशी नागरिक के साथ भारत सरकार जाति, धर्म, नस्ल या जन्मस्थान के आधार पर भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन कर सकती है। इसके अलावा अनुच्छेद 16 इस बात की गारंटी देता है कि सभी नागरिकों को जाति के आधार पर किसी भेदभाव के बिना उनको सरकारी नौकरी प्रदान की जाएगी। उन यदि वो इस इस काम के लिए सक्षम है, यदि वो यदि वो एक एग्ज़ाम पास कर लेते हैं, जैसा UPSC द्वारा एग्ज़ाम लिया जाता है, एसएससी द्वारा एग्ज़ाम लिया जाता है, यदि इस तरह का एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो उन्हें उनके साथ किसी भी तरह का जाति के आधार पर किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। इसके अलावा इसी अनुच्छेद 16 में सकारात्मक विभेद की नीति का भी जिक्र किया गया है, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन की नीति का यानी आरक्षण की पॉलिसी का भी जिक्र किया गया है। तो ये तो बात हुई अनुच्छेद 16 की। आगे बढ़ते हैं, इसके अलावा अनुच्छेद 46 में भी इससे संबंधित प्रावधान है। हम जानते हैं कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 46 है वो मुख्य तौर पर डीपीएसपी से संबंधित है, directive principle of state policy से संबंधित है। अनुच्छेद 46 में प्रावधान किया गया है कि राज्य कमजोर वर्गों अर्थात अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति के शैक्षिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देने का प्रयास करेगा। ये इसे सरकार की एक जिम्मेदारी के तौर पर संविधान में शामिल किया गया है। इसके अलावा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243, 243 में भी अनुसूचित जातियों और जनजातियों से संबंधित प्रावधान है। इसमें कहा गया है कि पंचायतों में एससी और ST समुदाय के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है, यानी जो भारत में पंचायतें हैं उन पंचायतों में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लोगों के लिए एक आरक्षण की बात की गई है। इसी तरह का जो आरक्षण है वो नगर पालिकाओं में भी किया गया है scheduled tribes और शेड्यूल कास्ट के लिए। और ये जो आरक्षण है नगर पालिकाओं का, ये अनुच्छेद 243 टी से संबंधित है। इसके अलावा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 में भी एक प्रावधान है। भारतीय संविधान के 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का प्रावधान किया गया है। इस आयोग के गठन की व्यवस्था की गई है। इस आयोग का प्राथमिक कार्य है कि भारतीय संविधान में या फिर किसी अन्य कानून में शेड्यूल कास्ट के लोगों के लिए, अनुसूचित जाति के लोगों के लिए यदि किसी तरह की किसी तरह के अधिकारों का व्यवस्था की गई है, जो उपाय अपनाए गए हैं, जो उपाय किए गए हैं, यदि उन उपायों को ज़मीनी स्तर पर लागू नहीं किया जाता है तो इसकी निगरानी, उसको लागू करने या न करने की निगरानी इसी आयोग द्वारा की जाती है। इसके अलावा ये आयोग यदि उन इस समुदाय से संबंधित किसी व्यक्ति के साथ कुछ उत्पीड़न होता है, उसको किसी भेदभाव का सामना करना पड़ता है, तो उसकी जांच भी इसी आयोग द्वारा की जाती है। साथ ही ये आयोग इस समुदाय के अधिकारों की रक्षा करने के लिए और इनके सामाजिक आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने के लिए भी अपनी सिफारिशें देता है, योजनाएं लागू करता है। इसके अलावा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 ए में इसी तरह के राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की व्यवस्था की गई है। इस आयोग का प्राथमिक कार्य भी यही है कि शेड्यूल कास्ट के लिए भारतीय संविधान और अन्य कानूनों में जिस तरह के प्रावधान किए गए हैं, उन प्रावधानों को ज़मीनी स्तर पर लागू किए जाने या ना किए जाने की निगरानी इसी आयोग द्वारा की जाती है। इसके अलावा यदि शेड्यूल कास्ट के किसी व्यक्ति के साथ उत्पीड़न होता है, उसे भेदभाव का सामना करना पड़ता है, तो इसकी जा, इसकी जांच भी इसी आयोग द्वारा की जाती है। साथ ही ये आयोग उनके अधिकारों की और उनके अधिकारों को और ज़्यादा आगे बढ़ाने के लिए, उनके सामाजिक आर्थिक विकास के लिए भी काम करता है। तो ये तो बात हुई प्रावधानों की कि भारतीय संविधान में क्या प्रावधान किए गए हैं। अब अंत में मौजूदा समय में अनुसूचित जातियों और जनजातियों की संख्या क्या है, उनको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले अनुसूचित जनजाति की बात करें तो साल 2011 की जनगणना के मुताबिक भारतीय संविधान के अनुच्छेद 342 के तहत 705 जनजातीय समूहों को आधिकारिक तौर पर अनुसूचित जनजाति के तौर पर मान्यता प्रदान की गई है। ये जो 705 जनजातियां हैं, इसमें टोटल लोगों की संख्या तकरीबन 10 करोड़ से अधिक है, यानी 10 करोड़ से अधिक भारतीय लोगों को शेड्यूल्ड ट्राइब के तौर पर मान्यता दी गई है। इसमें से तकरीबन एक दशमलव जीरो चार करोड़ लोग भारतीय शहरों में रहते हैं, जबकि शेष लोग ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करते हैं। इसके अलावा अनुसूचित जाति के लोगों की बात करें तो मौजूदा समय में तकरीबन 1000 से अधिक जातियों को शेड्यूल कास्ट के तौर पर मान्यता प्रदान की गई है, अनुसूचित जाति के तौर पर मान्यता प्रदान की गई है। इसमें तकरीबन जो लोगों की संख्या है वो 20 करोड़ के आसपास है 2011 की जनगणना के मुताबिक। 2001 की जनगणना की बात करें तो शेड्यूल कास्ट के लोगों की संख्या तकरीबन 16 करोड़ के आसपास थी, जो कि 2011 में बढ़कर 20 करोड़ के आसपास पहुंच गई है। तो ये तो बात हुई मौजूदा समय में उन संख्या कितनी है शेड्यूल कास्ट की और शेड्यूल ट्राइब की। अब अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न प्रीलिम्स का है और आप इसी वीडियो में जिन तथ्यों का उल्लेख किया गया है उन्हीं के आधार पर इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एक सांविधिक निकाय है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। हमारा दूसरा कथन है कि अनुसूचित जाति या जनजाति के रूप में वर्गीकृत करने का अधिकार केवल राज्य सरकार को दिया गया है। आपको बताना है कि इन दोनों कथनों में से कौन सा सही है या फिर दोनों ही सही है। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी केवल दो सही है, ऑप्शन सी दोनों ही सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों ही गलत हैं। आप कमेंट बॉक्स में इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन बिंदुओं की चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।